नमस्कार दोस्तों, Real Point में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ threads एप्लीकेशन हमारे phone में open नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे solve करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि threads एप्लीकेशन हमारे phone में नहीं चल रही है, open नहीं हो रही है, इस प्रॉब्लम को हम कैसे solve करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना और इसे ऑल पर सेट कर देना है। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, अगर आपके phone में एप्लीकेशन open नहीं हो रही है threads, तो सबसे पहले तो क्या करना होगा, अपने phone में अपना जो इंटरनेट कनेक्शन है वो सबसे पहले आपको चेक कर लेना है कि आपको आपके एप्लीकेशन को प्रॉपरली इंटरनेट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये सबसे पहले चेक करना है। तो मेरे phone में वाईफाई कनेक्शन है, अगर आपका डेटा कनेक्शन है तो डेटा कनेक्शन, वाईफाई है तो वाईफाई, दोनों आपको चेक कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, अपने phone में एक बार फ्लाइट मोड को ऑन करना होगा, जिससे क्या होगा कि आपका पूरा नेटवर्क चला जाएगा। उसके बाद फिर से जैसे ही इसे आप ऑफ करेंगे उसके बाद आपका जो नेटवर्क रहेगा वो वापस आ जाएगा और आपका जो नेटवर्क रहेगा उसकी स्पीड बूस्ट हो जाएगी, जिससे अगर एप्लीकेशन के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ रही होगी तो है solve हो जाएगी। अगर इतना करने के बाद भी आपके phone में एप्लीकेशन open नहीं होती है तो आपको क्या करना होगा, अपने phone की एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के लिए जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पर आके आपको सर्च करना है threads. अब जैसे सर्च करेंगे threads, उसके बाद एप्लीकेशन आ जाएगी। तो गाइस देख सकते हो मेरे phone में threads एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है। अगर आपके भी phone में अपडेट आया हुआ है तो एप्लीकेशन के अपडेट के ऊपर क्लिक करके आपको एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। गाइस कई बार क्या होता है कि एप्लीकेशन के अंदर कुछ अपडेट आ जाता है और हम लोग एप्लीकेशन को अपडेट नहीं करते, जिसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हमारे phone में आ जाती है। उसके बाद यहाँ पर जो है एप्लीकेशन की जो प्रॉब्लम रहेगी वो solve हो जाएगी। जैसे ही आप एप्लीकेशन को अपडेट करेंगे प्रॉब्लम जो हंड्रेड परसेंट solve हो जाएगी। अगर इतना करने के बाद भी अगर एप्लीकेशन आपकी वही प्रॉब्लम आ रही है, open नहीं हो रही, तो आपको क्या करना होगा, अपने phone की सेटिंग को open करना होगा। सेटिंग open करने के बाद जाना होगा नीचे के साइड में स्क्रॉल करके आपको ऐप्स वाले सेक्शन पे। अब जैसे ही ऐप्स वाले सेक्शन पे आएंगे उसके बाद ऊपर की साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स। मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद अपने phone की जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी सभी हमारे सामने open हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, threads एप्लीकेशन को open करना है। अगर यहाँ से threads एप्लीकेशन नहीं मिल रही तो ऊपर की साइड में सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पर आपको जो है थ्रेड सर्च करना है। आप जैसे यहाँ पर आप जो थ्रेड सर्च करेंगे ये एप्लीकेशन जो है आपके सामने आ जाएगी। तो मैंने यहाँ पर थ्रेड सर्च किया, यहाँ पर ये एप्लीकेशन हमारे सामने open हो चुकी है, एप्लीकेशन इन्फो open हो चुका है। अब नीचे की साइड में आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लियर डेटा। अब जैसे ही क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करना है और उसके बाद डिलीट ऑल डेटा का ऑप्शन आएगा, ओके पे क्लिक कर लीजिए, सारा डेटा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। आपका अकाउंट रहेगा वो भी यहाँ से जो लॉग आउट हो जाएगा। फिर से आपको अपना जो अकाउंट है वो लॉग इन कर लेना है। तो जाएंगे हम अपने threads एप्लीकेशन के अंदर। अब यहाँ पर हम अपने phone में threads एप्लीकेशन को open करेंगे। अब जैसे ही एप्लीकेशन open करेंगे आप देख सकते हो सक्सेसफुली हमारे phone में जो एप्लीकेशन open हो जाएगी। अब जैसे एप्लीकेशन open होगी उसके बाद यहाँ पर अपना जो अकाउंट है वो फिर से आप जो है लॉगिन कर लीजिए। तो इस तरह से गाइस अगर आपके phone में भी threads एप्लीकेशन open नहीं हो रही है तो इस इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप जो है solve कर सकते हैं।